मैं आपके सामने ये बताने के लिए आया हूँ कि कैसे कुछक्र रचकर, कैसे दुर्भावना पूर्ण तरीके से साजिस रचकर इस देश के बेटे दिल्ली के बेटे अर्विंद केजरिवाल को गिरिफतार किया गया है और कितनी बड़ी साजिस है इसका एक एक करके आपके सामने मैं खुलासा करूँगा जो मुख्य मंत्री दिल्ली के दो करोन लोगों की सिख्षा के लिए स्वास्त के लिए बिजली के लिए पानी के लिए माता और बहनों को बस की फ्री आत्रा देने के लिए काम कर रहा है उस मुख्य मंत्री को जेल में डालने के पीछे कितनी गहरी और बड़ी साजिस रची गई है इसका एक एक करके आपके सामने खुलासा करूँगा और दूसरी बात ये शराब घोटाला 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 ये शराब घोटाला दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी भारती जनता पार्टी ने किया है और इसके अंदर कोई छोटे मोटे लोग सामिल नहीं है इसका भी खुलासा करूँगा आज इसके अंदर कोई छोटे मोटे लोग सामिल नहीं है भारती जनता पार्टी के सीर्स नेत्रुत्व के लोग इसमें शामिल है मैं एक एक करके बताता हूँ आपको एक व्यक्ति है मंगुंटा रेड़ी जिसने कुल साथ बयान दिये कुल तीन बयान दिये उसके बेटे रागो मंगुंटा ने साथ बयान दिये बाब बेटे ने मिला के दस बयान दिये और इस दस बयान को पीछे जब उनसे पहले पूछा गया 16 सितंबर को पूछा गया ED के द्वारा पूछा गया कि क्या आप अरविंद केजरिवाल से मिले थे जानते है तो उसने उसी बात की सच्चाई को उजागर किया जो बात सच थी उसने कहा हाँ मैं मिला था लेकिन चेरिटेबल टेस्ट की जमीन के मामले में मिला था लेकिन उसके बाद उसके बेटे को रागो मंगुन्टा को गिरिफतार किया जाता है रागो मंगुन्टा को जेल के अंदर रखा जाता है पांच महीने तक जेल में रखा जाता है और तब वो अपना बयान बदल देता है 16 सितंबर पर पहली बार कारवाई होती है मंगुंटा रेड़ी सांसत पर रेड होती है 16 सितंबर 2022 को और 10 फरवरी तक लगातार उसको कहा जाता है बयान दो बयान दो बयान दो केद्रिवाल के खिलाब वो बयान नहीं देता तो 10 फरवरी को उसके बेटे रागो मंगुंटा को गिरफ्तार कर लिया जाता है और 10 फरवरी से लेकर 16 जुलाई तक साथ बयान लिये जाते है रागो मंगुंटा के मंगुंटा रेड़ी सांसत के बेटे रागो मंगुंटा के कितने बयान? साथ बयान तीन बयान बाप का साथ बयान बेटे का और उन पांच महीनों में जो साथ बयान वो देता है उसमें भी पूछा जाता है छे बयान में अरविंद केजरिवाल को जानते हो अरविंद केजरिवाल ने कोई घोटाला किया है अर्विंद केजरिवाल पे कुछ बोलना है उसने का नहीं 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 बिलकुल नहीं लेकिन पांच महीने की जेल के बाद वो तूट जाता है और सात्मा बयान 16 जुलाई को उसका होता है और वो बदल जाता है वो वही साजिस का हिस्सा बन जाता है पांच महीने के प्रतार्णा के बाद बदल जाता है और अर्विंद केजरिवाल के खिलाफ बयान देता है लेकिन हैरानी की बात सबसे ज़्यादा ये है कि ये छे बयान और बाप के दो बयान गायब कर दिये जाते हैं पांच महीने की जेल के दौरान दिये गए बयान एडी कहती है इस पर हमें भरोसा नहीं है और उसको रख लिया अन्रिलाइड अपान डाकुमेंट्स यानि ऐसा बयान जो केजरी वाल के खिलाफ नहीं था उस पर की एडी ने कहा हमें इस पर भरोसा नहीं है हमारे वकीलों ने अदालत में पैरवी की बार बार कहा हमें देख रहा है वो बयान जो उसने अपनी गरिफतारी के दौरान दिया और जब हमारे वकीलों को कोट ने आदेश दिया जाओ और देखो वो सारे बयान उनके हो सुल गए आपको पता इंके हो सुल गए बाप बेटे के नव बयानों में कहीं भी अर्विंद केजरिवाल का जिक्र नहीं और बाद में अर्विंद केजरिवाल का नाम उससे जवरन दबाव बनाकर अर्विंद केजरिवाल के खिलाब उससे बयान दिलवाया जाता है अब यह मंगुंटा रिड्डी और राभव मंगुंटा है कौन जिसको इडी ने कहा कि यह शराप का कारोबारी है शराप का घोटाले बाज है इसके हम छापा मारेंगे 16 सितंबर को छापा मारा मैं चाहूंगा यह तस्वीर आप लोग जरूर ध्यान से देखिए यह भारत के प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी के साथ गलवईया करते हुए उनसे मिलते हुए यह तस्वीर आप जरूर देखिए यह मंगुंटा रिड्डी सांसर जिनकी तस्वीर है भारत के प्रधान मंत्री के साथ यह मंगुंटा रिड्डी जिनकी तस्वीर है भारत के प्रधान मंत्री के साथ 16 जुलाई जब यह हमारे खिलाब बयान देता है अर्विंद केजरिवाल और आम आदमी पार्टी को खतम करने की भाजपा के साजिस में सामिल हो जाता है तो 18 जुलाई को इसकी बेल हो जाती है 18 जुलाई को इसकी जमानत हो जाती है आप समझ पा रहे हैं इसनी बड़ी साजिस एक आदमी जिसको खुद एडी कह रही है यह सराप का घोटाले बाज है सराप का घोटाले बाज है उसका क्या रिस्ता है भारत के प्रदान मंत्री के साथ और इतना ही नहीं आज की तारीख में वो टीडीपी से चुनाव लड़ रहा है और भारत के प्रधान मंत्री की तस्वीर लगातर जनता से वोट मांग रहा है मैं चाहता हूं वो भी आप दिखाईए यह देखिया आप इसको टीडीपी का टिकट मिला हुआ है भारत के प्रधान मंत्री की तस्वीर लगाकर वोट मांग रहा है जिसको भादपा कहती है घोटाले बाज है जिसको कहती है एडी कि हम इस पर कारवाई करेंगे हम इसको ग्रिफ्तार करेंगे हम इसको जेल में डालेंगे जब उसने केजरीवाल के खिलाब बयान दे दिया तो वो नरेंद्र मोदी जी की तस्वीर लगाकर जनता से वोट मांग रहा है भारत के लोगतंद्र में यह है इसकेस की सच्चाई देश के लोगों जान लो आपके नेतारविंद केजरीवाल के खिलाफ जो व्यक्ति बयान देता है यह है और जो बयान छिपा लिया जाता है एडी के द्वारा हमारे वकीलों के दबाव में कोट के आदेश के बाद जब वो बयान देखते हैं जाकर एडी के दफ्तर पर जिसको अन्रेलाइड डाकुमेंट में एडी ने रखा यानि कि ऐसा डाकुमेंट जिस पे भरोसा नहीं है सुर्वाती सारे बयान जिस पे भरोसा नहीं है वो बयान जो उसने सही सही बताया था उस पर कह दिया हम इस पे भरोसा नहीं उसको छुपा लिया बोले छुप ज़ो बेट और ये है वो चुनाव प्रचार कर रहा है टीडीपी से चुनाव लड़ रहा है और ये है भारत का प्रदान मंत्री इस फोटो में सब से उपर उनकी तस्वीर है वोट मांग रहे हैं कि मोदी जी के नाम पर हमको वोट दे दीजिए अब मैं आता हूँ कि सराब घोटाला भारती जन्तापार्टी ने कैसे किया अबTrade सक्साता आए सराब का कारोबारी जिसको कहती है भारती जन्तापार्टी घोटाले बाज है गोटाले बाज है, गोटाले बाज है, सरद रेड़ी, सरद रेड़ी के घर पे, 9 नवंबर को छापा होता है, 2022 में, 9 नवंबर 2022 को छापा होता है, और 9 नवंबर 2022 के बार, इससे पूछा जाता है केजरिवाल जी के बारे में, ये साफ साफ मना कर देता है, कहता है मैं अरविंद केजरिवाल को जानता ही नहीं, उनसे मिला नहीं, उनसे मेरा कोई लेना देना नहीं, और इसके कुल बारा बयान होते हैं, बारा बयान, ध्यान से सुनियेगा, इसको बहुत जरूरी है, जानना जरूरी है कि दिल्ली के मुक्ख मंत्री के खिलाफ, कितनी बड़ी साजिस करके उनको ग्रिफतार किया गया, नव नवंबर से लेकर, इससे पूस्ताच के दौरान, इसको जो भी दबाव बनाया गया, इसने मना किया, फिर इसकी दस नवंबर को ग्रिफतारी हो जाती है, दस नवंबर को ग्रिफतारी हो जाती है, और दस नवंबर की ग्रिफतारी के बाद, इसने कुल पचीस अपरैल तक, यानि कि छे महीने, इसको जेल में रखा गया, इससे बार-बार कहा गया, बयान दो केजरी वाल के खिलाब, बयान दो केजरी वाल के खिलाब इसने नहीं दिया, बारा बयान इसने कुल दिया, और छे महीने के बाद जब इससे कहा गया, बयान दो वरना जिन्दगी जेल में सर जाएगी, बयान दो वरना जिन्दगी जेल में सर जाएगी अब वो कोई संजय सिंग तो है नहीं वो सरद रेड़ी है टूट गया पचीस अपरेल को उसने केजरिवाल के खिलाब बयान दिया अब हमारे वकील फिर परेशान हुए कि जिस वेक्ति ने केजरिवाल के खिलाब बयान दिया उसके दस बयान को अन्रेलाइट डाकुमेंट में एडी ने क्यों डाल दिया उन्होंने फिर कोर्ट में अप्लीकेशन लगाई जाच के आदेस मिले हमारे वकील गए उन्होंने देखा एडी के दफ्तर में जाच के आदेस मिले वकील गए उन्होंने देखा सारे दस के दस बयान पढ़े वकीलों के हो सुण गए दस बयानों में केजरिवाल का नाम नहीं कि और दस बयान जो केजरिवाल के खिलाफ नहीं थे उस परीड़ी ने कहा इस पर भरोसा नहीं भरोसा नहीं और जैसे ही उसने पचीश अप्रेल को कि अर्विन केजरिवाल के खिलाफ बयान दिया उसकी बेल हो जाती है उसकी बेल हो जाती है अब ये सरद रेड़ी जिसको भारती जनता पार्टी कहती है ये सराप का घोटाले बाज है ये सरद रेड़ी जिसको भारती जनता पार्टी कहती है सराप का बहुत बड़ा घोटाले बाज व्यक्ति है ED कहती है सराप का भोटाले बाज है उसको गरिफतार करती है 6 मईने जेल में रखती है केजरीवाल के खिलाब बयान लेने के लिए बार बार कहती है 10 बार वो कहता नई, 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 केजरीवाल से कोई मतलब और रिस्ता नहीν 10 बयान के बाद जब तूट गया के बाद इसको बेल हो जाती है कि यह सरद रेड़ी कौन है कि असली घोटाला सुरू हुआ एडी के जाच के बाद भारती जनता पार्टी का शराब घोटाला और पहली पेसगी और नजराना भाजपाईयों को कब पहुचा पांच करोण रुपए का पांच करोण रुपए का पंद्रा नवंबर को पहली पेसगी और नजराना पांच करोण का पहुचा और कुल 55 करोण रुपए की रिश्वत जिसको किंग पिन बताते थे किंग पिन सरद रेड़ी उस किंग पिन ने 55 करोण रुपए की रिश्वत भारती जनता पार्टी को दी 55 करोण रुपए की मनी ट्रेल तो खुले आम मिल गया और वो मनी ट्रेल भी ऐसे पता नहीं चला भारत के सरवोच्च न्यायले की किरपा से पता चला जब उन्होंने का दिखाओ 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 तो 21 मार्च को साम को 6 बच के 50 मिनट पे मजबूरी में सारे डिटेल डालने पड़े वेफसाइट पे बताना पड़ा कि ये शरद रेड़ी है सराव का घोटाले बाज किंग पिन जिसको कह रही थी एडी और जैसे ही 6 बच के 50 मिनट पे भारती जन्ता पार्टी के सराव घोटाले का खुलासा हो जाता है 7 बच के 14 मिनट पर मुख्यमंत्री के दफ्तर पे मुख्यमंत्री के घर पे छापा पड़ जाता है क्योंकि आप मीडिया में चर्चा करते हैं आम आदमी पार्टी मुद्दा उठाती कि बई शराव का घोटाला तो बीजेपी ने किया है 21 मार्च को साम को 6 बच के 50 मिनट पे इसका खुलासा हो जाता है 55 करोड रुपए की रिश्वत भाजपा ने लिए इस बात का खुलासा हो जाता है उस खबर से ध्यान हटाना है जनता का ध्यान भटकाना है पहुंच गए केजरिवाल के घर और साथ बच के चोदा मिनट पे चापा मार दिया का गया एडी के धिकारियों को जाओ चल्दी वरना है तो हमारा घोटाला खुल गया है तो बड़ा गड़बड हो जाएगा और धाई घंटे की पूस्ताच में जो दस सम्मन दे रही थी एडी और हम कह रहे थे आम आदमी पार्टी को एक खतम करना चाहते है अर्विंद केजरिवाल को गिरिफ्तार करना चाहते है वो बात सच निकली और अर्विंद केजरिवाल जी को दो घंटे की पूस्ताच के बाद गिरिफ्तार कर लिया गया तो असली बात ये है कि ये शराब घोटाला भारती जनता पाटी ने किया है और ये शराब घोटाला एडी के जाच के बाद सुरू हुआ है और दिल्ली के मुख्यमंत्री के खिलाब गहरी साजिस्त के तहट ऐसे बयान छिपा लिये गए अन्देलाइड अपान डाकुमेंट में डाले गए जो बयान केद्रीवाल के खिलाफ नहीं थे और दबाव बनाकर जो बयान लिया गया वो बयान आधार बनाया गया जूटा बेबुनियाद आधार तो इसलिए साथियों और दोस्तों मैं इस देश की जनता से कहना चाहता हूँ आपका मुख्यमंत्री आपका नेता दिल्ली के भाईयों से कहना चाहता हूँ सौ प्रतिसत इमानदारी से अपना जीवन जिया है अपना जीवन जी रहा है अर्विंद केजरिवाल पर ना कोई दाग पहले था और ना जीवन में कभी रहेगा अर्विंद केजरिवाल का गुनाज सिर्फ एक है कि वो दिल्ली के बच्चों को अच्छी सिक्षा के लिए काम कर रहे है उनका गुनाज सिर्फ ये है कि दिल्ली की माताओं वेहनों के लिए बसकी फ्री यात्रा का इंतजाम कर रहे हैं उनको एक हजार रुपए की आर्थिक सहायता का इंतजाम कर रहे है अर्विंद केज्रिवाल का गुना सिर्फ ये है कि वो बुदर्गों के लिए तीर थियात्रा का इंतजाम कर रहे हैं फ्री बिजली फ्री पानी का इंतजाम कर रहे हैं एक ऐसी सरकार जो दुनिया में देस में सबसे बेहतरीन तरीके से काम कर रही है उसके पीछे ये बड़ी गहरी साजिस करके उनको गरिफतार किया गया है और ये सारी तारीकें और ये सारे बयान चिला चिला कर ये कह रहे हैं कि ये साजिस है साजिस है और साजिस है